हेलो एब्रिवन वेलकम टू स्टडी टाइम इत न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो बिहार PCS का फॉर्म आ गया है जो भी बिद्ध्यार्ती इसका लंबे समय से इंतजार कर रहे थे कि BPSC से नोटिफिकेशन कब जारी होगा तो इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया ह और यहाँ पर 731 पोस्ट हैं 731 पदों के लिए यह नोटिफिकेशन जारी किया गया है जिसमें आप देख रहे हैं यह कैटेगरी वाइस और जो विभाद हैं पदनाम हैं उसके अनुसार यहाँ पर लिस्ट दी गई है टोटल 731 पद हैं और अगर इसमें एज की बात करें तो जो अधिकतम एज है पोर्सों के लिए वो 37 एर है और महिलाओं के लिए 40 एर है आगे देखिए इसमें जो बात की गई है सेच्चिक योगता की जो सेच्चिक योगता मांगी जाती है वो सिंपल ग्रेजुएशन है आपने भारत के किसी भी विस्विद्याले से अगर इ उसकी समकच कोई परिक्चा दी है उसमें आप उत्रिण है तो आप बिहार PCS का फॉर्म फिल कर सकते हैं और इसमें जो आरक्षन दिया गया है वो जैसा बिहार PCS में दिया जाता है BPSC के द्वारा वो सारी चीजें इसमें दी जाएंगी SC, ST, OBC के लिए आगे देखिए आर कर देखिए जाता है एवं राज्जी के अकॉर्डिन दी जाता है वो यहां पर सारा दिया गया है डिटेल में तो आप इसको पढ़ भी सकते हैं और जो EWS और इन सभी को आरक्षन दिया जाता है वो यहां पर दिया जाएगा लेकिन एक चीज यहां पर ध्यान दीजीए गा कि जो आरक्षण हैं वो बिहार की जो मूल निवासी हैं उन्हीं को दिया जाएगा जो बिहार के मूल निवासी होंगे उन्हीं को आरक्षण का लाब मिलेगा जो अन्य राज्यों से होंगे उन्हें आरक्षण का लाब नहीं मिलेगा वो जनरल कैटेगरी में आएंगे आगे देखिए सारीरिक छमता की बात करें क्योंकि इसमें डिपटी SP की जो पोस्ट होती है तो उसमें जो पुरुस हैं उसको 5 फिट 5 इंच हाइट मांगी गई है और 32 इंच सीना होना चाहिए वो भी बिना फुलाए अगर इसमें महिलाओं की बात करें तो महिलाओं को 5 फिट 2 इंच हाइट मांगी गई है और SC-ST के लिए 5 फिट 3 इंच हाइट जो की आरचण दिया गया है और यहाँ पर अगर सुलकी की बात करें तो BPSC में जो बिहार PCS का फॉम आता है इसमें हर वर्ष 600 रुपए लिये जाते हैं उसी तरह इस वर्ष भी सामान वर्गे के जो अभ्यारती हैं उनके लिए 600 रुपए निर्धारित किये गए हैं और केवल बिहार राजी के जो अनसूचित जन जाती के विद्यारती हैं उनको 1.500 रुपए फीज पे करनी होगी बिहार राजी के जो इस्थाई निवासी हैं सभी आरच्चित अनारच्चित वर्ग की जो महिला हैं वो भी 1.500 रुपए फीज देंगे इसके साथ ही जो दिव्यांग अभ्यारती हैं 40% या उससे अधिक दिव्यांग हैं वो भी 1.500 रुपए फीज पे करेंगे और जो भी अन्य सभी उम्मीदवार होंगे विद्यारती होंगे वो 600 रुपए इसमें फीज देंगे आगे देखिए इसमें बात की गई है प्रारंबिक परिक्चा की तो जैसा कि आप जानते ही हैं दो घंटे की परिक्चा होगी जिसमें 1.500 प्रस्ण होंगे आपसे बहु विकल्पी है और आगे इसमें देखिए पॉइंट नंबर 2 में सलेवस दिया गया है कि क्या-क्या पूछा जाएगा तो GS का जो सलेवस होता है वही सारी चीज़े पूछी जाएं कि हिस्ट्री जियोग्राफी लेकिन इसके साथ बिहार PCS है ये तो बिहार का जो जीके है बिहार का करण्ट अफेर्स है वो इसमें पूछा जाएगा बात करते हैं यहाँ पर जो 9 नंबर पॉइंट लिखा है इसमें एक चीज़ बताया गया है कि जब आप फॉर्म फिल कर रहे होंगे उस समय आप मेंस का जो पेपर है उसके लिए जो आप एक सब्जेक्ट अपनी इच्छा नुसार चुन सकते हैं तो उसकी यहाँ पर लिस्ट दी गई है इसमें से कोई भी सब्जेक्ट आप चूस कर सकते हैं और केवल एक ही सब्जेक्ट चुन सकते हैं और बाद में यह आप बदल नहीं सकते हैं यहाँ देखिए यह सारी लिस्ट दी गई है रसाइन विज्ञान, सिविल इंजिरिंग, बाड़िज सारी लिस्ट दी गई है आप इसमें से देख सकते हैं और जब आप फॉर्म फिल करेंगे तब भी आपको यह लिस्ट दिखाई देगी उसमें से आप चूस कर सकते हैं आगे देखिए इसमें भात की गई है कि जो ओनलाइन आवेदन है वो कब से सुरू होंगे तो आवेदन करने की जो प्रारंबिक तिती है वो 28-9-2020 यानि 28 सितंबर से फॉर्म फिल करना स्टार्ट हो जाएगा और इसकी जो अंतिम तिती है वो 20 अक्टूबर 2020 है तो अगर आप इस फॉर्म को फिल करना चाहते हैं तो जैसे ही ये ओपन हो तो आप फॉर्म फिल कर दें क्योंकि अगर आप इंतजार करेंगे कि 4-5 दिन बाद एक हपते बाद फिल करेंगे तो साइट बिजी हो जाती है और फॉर्म फिल करने में आपको प्राब्लम होगी और पता नहीं कि डेट आगे बढ़े या ना बढ़े तो अगर आप इस फॉर्म को फिल करना चाहते हैं तो पहले ही करते हैं बिना कोई देरी कियो हुए तो यही सारी डेटेल थी जो BPSC का नोटिफिकेशन है अगर आपको इसमें कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट सेक्षन में मुझे पूँच सकते हैं थैंक्यू मिलते हैं नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ